हम लोग ये जानते हैं कि रबी फसलों का जो मौसम है वो शुरुआत होने वाला है और हम ये भी जानते हैं कि एक चतुर व्यक्ति वही होता है जो किसी चीज़ की शुरुआत होने से पहले ही उसको परख लेता है और उसकी तैयारी शुरू कर देता है।
जी। जी हाँ।
हमारे जो किसान मित्र हैं, ये मौसम शुरुआत हो उससे पहले ही किस तरीके की तैयारियां हमारे किसान मित्रों को कर लेनी चाहिए?
निधि जी, आपने बिल्कुल सही फरमाया कि अब रबी का मौसम शुरू होने वाला है और हमारे कृषक भाई उसकी तैयारी शुरू कर देंगे। रबी एक बहुत ही महत्वपूर्ण कृषि सीजन है जिसमें किसान भाई अपनी अधिकतर फसलें उगाते हैं।
जी।
इसमें सामान्यतः जौ, गेहूं और चना, सरसों ये मुख्य फसलें हैं जो किसान भाई हमारे उगाते हैं।
जी।
अब फसलें अच्छा से अच्छा उत्पादन दें, इसके लिए कृषक मित्रों को सलाह दी जाती है कि वे अपनी मिट्टी की जांच जरूर कराएं।
जैमिनी साहब, जैसा कि आपने कहा कि हम मिट्टी की जांच कराएं, ये बात ठीक समझ में आती है कि जांच करानी चाहिए, लेकिन प्रश्न ये आता है कि जांच क्यों करानी चाहिए, और अगर करानी भी चाहिए और क्यों का उत्तर भी मिल जाता है तो फिर कैसे करानी चाहिए।
जी हाँ, जी हाँ,
तो जब तक ये प्रश्नों के उत्तर नहीं मिलते तब तक बात पूरी नहीं हो पाती है।
बिल्कुल सही फरमाया आपने। अगर कृषक को ये महसूस नहीं होगा कि हमें मिट्टी की जांच क्यों करानी चाहिए तो वो सामान्यतः नहीं कराएगा।
जी।
इसलिए मैं कृषक मित्रों को सलाह देना चाहता हूँ कि कृषक मित्र अपनी मिट्टी की जांच अवश्य कराएं, क्योंकि इससे हमें कई फायदे होते हैं।
जी।
पहला तो क्या है, हमें मिट्टी के स्वास्थ्य का पता चलता है। दूसरा, फसलों के चयन में जानकार चयन की जानकारी मिलती है कि रबी मौसम के लिए किसान किस तरह की फसल का बीज खरीदे।
जी। ठीक।
दूसरा, पोषक तत्व प्रबंधन की जानकारी मिलती है हमें कि उसमें जो खाद उर्वरक किसान को डालना है तो कौन से खाद डाले, कितनी मात्रा में डाले, तो कितनी उनकी व्यवस्था करे, जितनी उनको खाद की आवश्यकता है उतनी ही क्रय करे।